आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, so the question here is use word in a separate sentence of your own to show the difference in the meaning of the words of the pair given below. Okay okay, तो हमें क्या यूज करना है? हमें सेपरेट सेंटेंस बनाना है इन दो वर्ड्स को यूज करके। तो वर्ड क्या है? सैड और सेड। ओके, तो सबसे पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा कि सैड होता क्या है। सैड हो मतलब होता है दुखी। सैड मतलब क्या होता है? दुखी, ठीक है। और सेड मतलब क्या होता है? सेड मतलब होता है कहना, कहना। ओके, तो सैड क्या है? सैड एक एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव क्या होता है? एडजेक्टिव वो वर्ड्स होते हैं जो कि नाउन को क्वालिफाई करते हैं, यानी कि नाउन की विशेषता बतलाते हैं, इसलिए उनको विशेषण कहते हैं। और सेड क्या है? सेड भी एक एडजेक्टिव है, लेकिन ये पास्ट फॉर्म है। ये भी एक एडजेक्टिव है, लेकिन ये पास्ट फॉर्म है। किसका पास्ट फॉर्म है? तो ये पास्ट फॉर्म है से का। ओके, से का पास्ट फॉर्म होता है सेड। ओके, नाउ अगर हम सेंटेंस की बात करें तो सैड के सेंटेंसेस क्या बनेंगे? सैड के, ओके, फर्स्ट सेंटेंस की बात करें तो बनेगा I am very sad today, मैं बहुत दुखी हूँ। I am very sad today, very sad today. Okay, या फिर दूसरा सेंटेंस कैसे बन सकता है? दूसरा सेंटेंस बन जाएगा her words, her words makes me sad, मतलब उसकी बातें मुझको दुखी करती हैं, मेक्स मी सैड। ओके, और वहीं अगर हम सेड की बात करें, सेड, तो सेड मतलब क्या होता है? कहना। तो इसका फर्स्ट सेंटेंस कैसे बनेगा? She said, she said to me that, she said to me that I am beautiful, I am beautiful. Okay, उसने मुझसे ये बात कही कि मैं बहुत सुंदर हूँ, ठीक है। या फिर एक और sentence, he never say, he never say good bye, उसने कभी मुझे गुड बाय नहीं कहा, ठीक है। तो यहाँ पर सैड का क्या मतलब आ रहा है? यहाँ पर सैड का मतलब आ रहा है दुखी, या फिर her words makes me sad, इसमें भी सैड का मतलब दुखी, और सेड का मतलब क्या होगा? सेड का मतलब कहना या कहा, ठीक है। ये पास्ट सेंस होता है किसका? से का। Okay, so that's the difference, that's the answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।